प्यार के में आज है बहुत बड़ी परिक्षा की घड़ी और परिक्षा है कुनाल की वो किसे अपनी मा मानता है पारुल को या फिर मिनाक्षी को किसे मा का हग देता है पारुल को या मिनाक्षी को जी हाँ आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे वो पूरा बिजनेस जो म मिनाक्षी ने पूरी चालाकी के साथ ये दिखाने की कोशिश की थी कि कुनाल और उस ने जो उनका ट्रेवल बिजनिस था वो पूरा मिस्टी के नाम कर दिया है लेकिन मिस्टी ने भी यहां उन सब का मान रखते हुए वो पूरा बिजनिस कुनाल को दे दिया यहाँ पर मिनाक्षी फिर से चाल चलती है, मिनाक्षी यहाँ पर कहती है कि अगर कुनाल है इस बिजनस का ओनर तो उसकी मा ही इनागरेट करेगी, ऐसे में मिस्ट्री और अभीर को लगता है कि कुनाल की मा तो पारुलमासी है, ऐसे में कुनाल को यही करना चाहिए, पारुलम पूरी फैमिली उनकी मायके की फैमिली बहुत परिशान होती होने लगता है कहीं मिस्ट्री और कुहु के बीच पे दरार तो नहीं आ गई है वो दोनों इन दोनों की चीज़ों को दूर करने की कोशिश करते हैं मिस्ट्री सब कुछ सह रही है वो इस घर में शांती चाहती है प्यार चाहती है पूरी फैमिली को मिला कर रखना चाहती है इसलिए वो कुहु का वो सच किसी के सामने नहीं आने दे रही है वो सब के सामने यहीं दिखाती है कि वो और कुहु बहुत खुश है वहीं आप देख आप अबीर और मिस्टी को इतना करीब देखेंगे क्योंकि इनकी जिंदिगी में शादी की बास से कुछ नकुछ प्रॉब्लम लगातार आ रही है यहाँ पर आप देखेंगे आज के एपिसोड में खास यह बात कि अबीर लगातार कुणाल को यह एसास कराने की कोशिश करेगा कि पारॉल मासी इस घर की नौकर है वो जान बूच के ऐसा करेगा कि ताकि कुणाल का समीर जागे उसकी मा के बारे में कोई ऐसी बाते कर रहा है और कुणाल अपनी मा को वो हग दे जिसकी वो हगदार है यहाँ पर अभीर लगातार यह बात कहता है कुणाल को अच्छा नहीं लगता मिस कुहू को भी बड़ा अजीब लगता है कि बिग ब्रो ऐसे कैसे बात कर रहा है खेर यहाँ पर ये सब कुछ अभीर की चाल है वो जान बुझ के पारल मासी को घर का नौकर बता रहा है अब देखना ये है कि क्या आज क्या इनौगरेशन में क्या कुनाल अपनी मा को ये हग देता है वो प्यार देता है, वो इस्जत देता है या एक बार फिर से मीनाक्षी की जीत होगी ये सारे टूइस, ये सारे अपडेट्स जानने के लिए हमारे चानल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भोलिये ते ते लिए टे केर बाइ बाइ